वो ऐसा वातावरण चाहते थे, ऐसी शासन व्यवस्था चाहते थे, ऐसा राजतंत्र चाहते थे जिसमें सबको रोटी, कपड़ा और मकान मिले। इस बात को उन्होंने अपनी वाणियों में भी वर्णित किया है। और आप लोगों को ये मालूम है कि यदि हम अपने भारत देश को ही लें तो हमारे इस देश को आज़ाद हुए साठ वर्ष पूरे हो चुके हैं, लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या इन साठ वर्षों में संत श्री GURU RAVIDASS जी की जो सोच थी, जो उनकी वाणी थी, क्या उसको अमल में लाया गया है? मैं समझती हूँ इसको बराबर अमल में नहीं लाया गया। तभी मान्यवर kanshi ram जी ने संत GURU RAVIDASS जी की इस वाणी को प्रैक्टिकल अमली जामा देने के लिए चौदह अप्रैल सन उन्नीस सौ चौरासी को एक राजनीतिक प्लेटफार्म दिया। और ये ऐसा प्लेटफार्म था जिसके माध्यम से संत श्री GURU RAVIDASS जी की उस वाणी को पूरा किया जा सकता है या उनकी उस सोच को पूरा किया जा सकता है जो वो ये चाहते थे कि यहाँ ऐसा राजतंत्र हो, ऐसा शासन तंत्र, तंत्र हो, ऐसी हुकूमत हो, ऐसी सरकार हो जिसमें सबको रोटी, कपड़ा और मकान मिले।
अर्थात उनकी सोच सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय पर आधारित थी। इस पार्टी के माध्यम से हमें उत्तर प्रदेश में जो आबादी के हिसाब से देश का सबसे बड़ा प्रदेश है, जब हमें यहाँ सरकार बनाने का मौका मिला तो हमारी सरकार ने संत श्री GURU RAVIDASS जी की इस वाणी को पूरा करने के लिए हमने सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय की नीति के आधार पर इधर कार्य शुरू किया और उत्तर प्रदेश में जो लंबे अरसे से खास तौर से ऐसे दबे कुचले लोग, ऐसे वीकर सेक्शन के लोग, जिन्हें हम अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और इन्हीं में से ही जो कन्वर्टेड लोग हैं, जिन्हें हम सिख, मुस्लिम, ईसाई, पारसी और बुद्धिस्ट लोगों के नाम से जानते हैं, तो जिनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति में या पूर्व की सरकारों में बराबर बदलाव नहीं आया, उनको जो मान और सम्मान के साथ रोटी, कपड़ा और मकान मिलना चाहिए था, वो बराबर नहीं मिला। जो उनको जिंदगी के हर पहलू में आगे बढ़ने के लिए मौका मिलना चाहिए था, उनके ऊपर जुल्म जाती नहीं होनी चाहिए थी, वो बराबर नहीं मिला। लेकिन बीएसपी की सरकार में हमने संत श्री GURU RAVIDASS जी की इस वाणी को कि मैं ऐसा राज चाहता हूँ, ऐसा शासन तंत्र चाहता हूँ जिसमें सबको रोटी, कपड़ा और मकान मिले, काफ़ी हद तक हमने इसको पूरा किया है। तो इस प्रकार संत श्री GURU RAVIDASS जी के जी ने अपनी वाणियों में समाज सुधार के लिए तो बहुत कुछ उन्होंने कहा है, और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इन्होंने किसी एक धर्म, जाति, वर्ग व संप्रदाय की बजाय सभी को बराबर मानते हुए सर्वधर्म समभाव का संदेश दिया और समाज में सभी का जीवन मंगलमय बनाने के उन्होंने अपने वाणियों के माध्यम से काफ़ी सूत्र भी दिए। साथ ही बड़ी मात्रा में साहित्य रचना भी की, जिसका बहुत कम हिस्सा आज उपलब्ध है, लेकिन जो भी उपलब्ध है उसे dera सच्चा सचखंड ballan द्वारा संग्रह करके पुस्तक रूप में प्रकाशित कराया गया है। इसके अलावा सिखों के पवित्र धर्म granth guru granth sahib में उनके द्वारा रचित 40 संवाद व एक श्लोक भी शामिल है। इसके साथ साथ यह बहुत खुशी की बात है कि संत श्री GURU RAVIDASS जी ने जिस स्थान पर अपनी पवित्र वाणी की रचना की, उस स्थान पर dera सचखंड ballan के महंत संत श्री 108 सरवण दास जी के अनुयायियों द्वारा उनकी स्मृति में भव्य मंदिर का निर्माण कराया गया है। इस समय भी श्री 108 संत निरंजन दास जी द्वारा इस मंदिर की बहुत अच्छी व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए dera सचखंड ballan से जुड़े सभी लोगों को मैं अपनी ओर से हार्दिक बधाई देती हूँ। साथ ही आप सभी को ये भी मालूम है कि संत श्री GURU RAVIDASS जी की जयंती को उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार ने सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है और उनकी स्मृति को चिरस्थायी बनाने के लिए पूर्व में भी प्रदेश में हमारी पार्टी की सरकार बनने पर हमने कई कदम उठाए थे, जिसके तहत मैंने दिनांक 20 मई उन्नीस सौ सतानवे को खास तौर से वाराणसी में संत श्री GURU RAVIDASS जी की स्मृति में।